हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Edupuर में। कल की हमारी वीडियो थी बी ए थर्ड ईयर की Sociology विषय से रिलेटेड। ये पेपर वन की वीडियो थी। पेपर का नाम था समाजशास्त्र में परिप्रेक्ष्य। तो कल की ही वीडियो को आज हम कंटिन्यू करेंगे। ये कल की वीडियो का part-2 है। अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो आप वीडियो को जाकर देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। कल हमने बात की थी कि आ, मैक्स वेबर का जन्म कब हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई, उनका जन्म कहाँ हुआ, वो किस प्रकार के समाजशास्त्री थे, उन्होंने किन किन तरह की कृतियाँ लिखी और नौकरशाही से संबंधित जो उनका विचार है वो क्या थे। तो अगर आपने वो नहीं देखी है वीडियो तो आप देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे कि मैक्स वेबर ने सत्ता और शक्ति के बारे में जो अपने विचार प्रस्तुत किए और उन्होंने जो तीन प्रकार के प्रकार बताए हैं सत्ता के, वो क्या-क्या हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। वीडियो क्लास में मैंने कुछ क्वेश्चंस बताए हैं जो इस चैप्टर से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो बात करते हैं सत्ता के प्रकार के बारे में। विभिन्न समाज और विभिन्न दशाओं में जिन व्यक्तियों को सत्ता प्राप्त एक दूसरे से भिन्न आधारों पर अपने विभिन्न समाजों और विभिन्न दशाओं में जिन व्यक्तियों को सत्ता प्राप्त होती है वे एक दूसरे से भिन्न आधार पर अपने अधिकारों का उपयोग भी कर सकते हैं। और इस आधार पर वेबर ने सत्ता के तीन मुख्य प्रकार का उल्लेख किया है, जिन्हें वैज्ञानिक सत्ता, परंपरागत सत्ता और चमत्कारी सत्ता कहा जाता है। वैज्ञानिक सत्ता के बारे में यदि बात करें तो वेबर के अनुसार वैज्ञानिक सत्ता वह है जो राज्य द्वारा बनाए गए कानून के द्वारा कुछ लोगों को शक्ति या उपयोग करने का विशेष अधिकार देती है। यानी जैसे कि हमारे पुलिसकर्मी हो गए, हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारे आ, आ, हमारे राष्ट्रपति हो गए या फिर हमारे सीएम वगैरह हो गए, तो ये सबको क्या है, वैधानिक सत्ता प्राप्त है, ये कानून से रिलेटेड है, जुड़े हुए हैं। तो दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि जिन लोगों को कानून के द्वारा एक विशेष पद को धारण करने का अधिकार दिया जाता है उनकी सत्ता को हम वैधानिक सत्ता के नाम से संबोधित करते हैं। तो वेबर के अनुसार नौकरशाही और अधिकारी तंत्र वैज्ञानिक सत-, वैधानिक सत्ता का सबसे प्रमुख उदाहरण है। नौकरशाही व्यवस्था में जब किसी व्यक्ति को एक जिलाधीश अथवा न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जाता है तो उसे कानून के द्वारा कुछ ऐसी शक्तियां और अधिकार दिए जाते हैं जिनके द्वारा वे एक निश्चित प्रणाली के अंतर्गत दूसरे लोगों को एक विशेष ढंग से व्यवहार करने के लिए बाध्य कर देते हैं। समाज में जिन लोगों को वैधानिक सत्ता प्राप्त होती है उनका चुनाव एक विशेष कानूनी प्रक्रिया के द्वारा किया जाता है और वैधानिक सत्ता किसी व्यक्ति की निजी प्रतिष्ठा और इच्छा से संबंधित नहीं होती, बल्कि ये वैधानिक होती है। बल्कि व्यक्ति को कानून के द्वारा जो अधिकार दिए जाते हैं उन्हीं के अंदर रहते हुए व्यक्ति अपनी सत्ता का उपयोग कर सकता है। तो इसका, इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि वैधानिक सत्ता व्यक्ति के निजी लाभ के लिए अपनी सत्ता का उपयोग करने की अनुमति नहीं देती है। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि वैधानिक सत्ता व्यक्ति को निजी लाभ के लिए और अपनी सत्ता का उपयोग करने की अनुमति नहीं देती। ऐसा सत्ता के इस उपयोग को पक्षपात रहित बनाए रखने के लिए इससे संबंधित अधिकारों से ये आशा की जाती है कि वो अपने अधिकारों का उपयोग करने से संबंधित संपूर्ण जो कार्रवाई होती है उनको लिखित रूप से पूरा करे। व्यक्ति वैधानिक सत्ता के अधीन काम करते हैं, वे सत्ताधारी व्यक्ति के आदर्शों का पालन यह मानकर करते हैं कि उनके द्वारा कुछ विशेष कानूनों का पालन किया जा रहा है। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई व्यक्ति किसी पर और मतलब किसी को कुछ आदेश दे रहा है और अगला व्यक्ति उसके आदेशों का पालन कर रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो उनसे बाध्य है, बल्कि ये एक वैधानिक सत्ता से रिलेटेड होता है, इसलिए अन्य व्यक्ति को उनके आदर्शों का, उनके आदेशों का पालन करना पड़ता है। तो नियंत्रण की दृष्टि से राज्य की ओर से अनेक नियम और उपनियम प्रतिपादित किए जाते हैं और इन नियमों व उपनियमों को चलाने के लिए अनेक पद की आवश्यकता होती है। तो इन विभिन्न पदों के साथ विशेष प्रकार की सत्ता भी जुड़ी होती है। तो इस प्रकार जो व्यक्ति इन पदों पर नियुक्त होते हैं उनके हाथ में उन पदों से संबंधित सत्ता भी आ जाती है। जैसे कि मुख्यमंत्री पद पर आसीन होने के कारण मुख्यमंत्री के पद से संबंधित सत्ता का उपयोग लाने का अधिकार होता है और ये सत्ता उनको वैधानिक रूप से मिलती है। तो इस प्रकार व्यक्ति को राज्य के नियमों उपनियमों के अनुसार अपने पद से संबंधित अधिकारों के आधार पर जो सत्ता प्राप्त होती है वो वैधानिक और कानूनी सत्ता कहलाती है। अब बात करते हैं चमत्कारी सत्ता के बारे में। तो वेबर के अनुसार इस प्रकार की सत्ता ना तो परंपरागत और ना ही वैधानिक होती है। ये एक चमत्कार व विलक्षण या अनोखी शक्ति होती है जो किसी व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों में विशेष तौर पर पाई जाती है। यह शक्ति वास्तविक, अनुमानित, आंतरिक, बाहरी आदि किसी भी रूप में हो सकती है। तो इस प्रकार विलक्षण, अद्भुत, अनोखी या चमत्कारी शक्ति प्राप्त व्यक्ति की करिश्माई या चमत्कारी सत्ता के अधिकारी होते हैं। सच तो यह है कि इस प्रकार की सत्ता को प्राप्त करने में व्यक्तियों को वर्षों लग जाते हैं और पर्याप्त साधना, तप, त्याग, धैर्य, प्रयास, प्रचार आदि के बाद ही लोग इस प्रकार की सत्ता को प्राप्त करते हैं। और ये भी स्पष्ट शब्दों में कहा जा सकता है कि विलक्षण शक्ति प्राप्त व्यक्तियों में ही चमत्कारिक या करिश्माई सत्ता का वास होता है। काम ये होता है कि ऐसे व्यक्तियों का सामान्य जनता द्वारा विभिन्न क्षेत्रों में आदर व सम्मान किया जाता है, जैसे कि जादूगर, अवतार पीर आ, या फिर धार्मिक नेता या फिर बाबा या फिर राजनीतिक नेता, सैनिक, योद्धा आदि इन सभी के उदाहरण होते हैं। तो समाज में सामान्य लोग इन लोगों में अद्भुत, विलक्षण और अद्वितीय गुणों का वास मानते हैं। इस प्रकार की सत्ता का विश्वास विशेष अवसरों पर इन सत्ताधारी व्यक्तियों द्वारा प्रदर्शित की जाने वाली विलक्षण शक्ति के कारण भी होता रहता है। इतना ही नहीं, विभिन्न क्षेत्रों में असामान्य और कठिन समझी जाने वाली सफलताओं के द्वारा भी करिश्मा या चमत्कारी सत्ता का प्रदर्शन होता है। तो इस प्रकार की सत्ता में युक्त व्यक्तियों के कार्यों से समूह के लोगों का व्यक्तित्व और सामूहिक कल्याण भी होता है। इसलिए सामान्य जनता का विश्वास उनके प्रति दिन प्रतिदिन अधिक बढ़ता जाता है। और इसके विपरीत जब करिश्माई सत्ता से संपन्न व्यक्ति अपनी विलक्षण शक्ति का प्रदर्शन करने लगता है तो समूह के लोगों का विश्वास और भी ज़्यादा गहरा होने लगता है। तो इस प्रकार करिश्माई सत्ता की परंपरागत सत्ता की भांति निश्चित सीमा नहीं होती है और ये भी ध्यान देने वाली बात है कि करिश्माई सत्ता परिस्थिति के अनुसार वैधानिक या फिर परंपरागत सत्ता में परिवर्तित भी हो जाती है। तो इस प्रकार सत्ता की अवधारणा और इसके विभिन्न प्रकारों की विवेचना करने के साथ ही इस सत्ता के विभिन्न स्वरूप और ऐतिहासिक क्रम को भी समझा जा सकता है। सत्ता की कोई ना कोई प्रणाली प्रत्येक युग में विद्यमान रही है और इसी के अनुसार लोगों के व्यवहार को एक विशेष ढंग से प्रभावित भी किया जाता रहा है। तो सत्ता का सबसे आरंभिक रूप चमत्कारी सत्ता के रूप में विद्यमान था, फिर सामाजिक मूल्य और परंपराओं में परिवर्तित होने लगा और फिर तब जाकर समाज में अनुभव और वृद्ध लोगों को अधिक सम्मान भी दिया जाने लगा। इसके फलस्वरूप चमत्कारी सत्ता की जगह परंपरागत सत्ता का महत्व बढ़ने लगा। फिर आधुनिक समाजों का आकार जब बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया तो उन व्यवहारों को अधिक महत्व दिया जाने लगा जो तार्किक मूल्यों पर आधारित थे। यानी पहले क्या है कि ये जो चमत्कारिक चीज़ें होती थी या फिर बाबा या फिर पंडित जी या फिर कोई विद्वान है या फिर कोई पीर है तो उनकी बातों को माना जाने माना जाता था, उनके बताए कर्म कांड क्रियाकलाप का भी यूज़ किया जाता था। मतलब उनके हिसाब से ही लोग आचरण करते थे, व्यवहार करते थे, पूजा पाठ सब कुछ करते थे, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे जैसे नवीन युग आने लगा, लोग तार्किक रूप से सोचने लगे, तो जो तार्किक मूल्य पर आधारित थे उनका विस्तार होने लगा। तो तब परंपरागत सत्ता के स्थान पर वैधानिक महत्वपूर्ण बनने लगी। यानी पहले चमत्कारिक था प्राचीन काल में, फिर परंपरागत हुआ, यानी पीढ़ी दर पीढ़ी वो हस्तांतरित होने लगा। लेकिन जैसे जैसे नवीन युग का प्रादुर्भाव हुआ, लोग तर्क करने लगे, लोग चीज़ों को तर्क के लॉजिक के हिसाब से समझने लगे, तब वैधानिक यानी कानून से रिलेटेड चीज़ों को ज़्यादा महत्वता दी जाने लगी। तो इसके आ, इसके बाद ये कहा जा सकता है कि विभिन्न समाजों में सत्ता के इन विभिन्न प्रकारों का विकास निश्चित ऐतिहासिक क्रम में नहीं हुआ। इस विकास क्रम को प्रस्तुत करने के पीछे वेबर का उद्देश्य यह था कि केवल उन दशाओं को स्पष्ट करना जिनके आधार पर सत्ता का एक विशेष रूप से किसी दूसरे रूप में बदला जा सके। तो ऐतिहासिक क्रम में चमत्कारी सत्ता को वेबर ने पहला स्थान दिया था। प्राचीन समय के अधिकांश समाजों में सत्ता के इसी प्रकार की प्रधानता भी रही है। वेबर ने लिखा है कि अन्य विशेषताओं के साथ चमत्कारी सत्ता से संबंधित सबसे बड़ी समस्या सत्ता संपन्न व्यक्तियों की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारी की खोज करना होता था। विभिन्न समाजों के लिए इसके लिए अलग अलग प्रक्रियाएं अपनाई जाती थी। तो इस प्रकार दोस्तों ये हमारी आज की वीडियो थी जिसमें हमने सत्ता क्या है और सत्ता कितने प्रकार की होती है, परंपरागत सत्ता क्या होती है, वैधानिक सत्ता क्या है और चमत्कारी सत्ता क्या है और इन सबका ऐतिहासिक विकास काल क्या था और जैसे जैसे समाज बढ़ता गया, आधुनिक काल आता गया, कौन सी सत्ता ज़्यादा महत्वपूर्ण होने लगी।
तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे के टॉपिक यानी प्रोटेस्टेंट, पूंजीवाद, इन सब के बारे में बात करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। आप लोग बेल आइकन नहीं प्रेस करते इसलिए आपको वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलती। हमारी वीडियो रोज़ शाम साढ़े पाँच बजे अपलोड हो जाती है, तो आप लोग वीडियो को याद से देख लिया कीजिए और प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। और आप चाहे तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, हमारे आईडी है at the rate Edupu'r twenty seven. चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। Bye bye.